दोस्तों नमस्कार, Exam Conquers चैनल पे आपका स्वागत है। मैं हूं केदारनाथ मिश्रा। दोस्तों आगामी यूपी पीसीएस परीक्षा को ध्यान में रखते हुए हम लोग जो घटनासार की एक current affairs की सीरीज चला रहे हैं, उसमें आज हम एक नए टॉपिक ऑपरेशन और अभियान को लेकर उपस्थित हुए हैं। और आप जानते हैं कि यहाँ से यूपी पीसीएस की परीक्षा में एक या दो प्रश्न सीधे सीधे पूछ लिए जाते हैं। और हाँ, यह न केवल यूपी पीसीएस की परीक्षा में बल्कि बिहार पीसीएस की परीक्षा में भी यहाँ से सीधे सीधे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो यह वीडियो जितना यूपी के लिए ज़रूरी है उतना ही बिहार की पीसीएस प्री की परीक्षा के लिए भी उपयोगी है। इसलिए दोनों पीसीएस के अभ्यर्थियों के लिए यह वीडियो देखना ज़रूरी है। और हाँ, यह वीडियो बहुत बड़ी नहीं है, बहुत छोटी है। संक्षिप्त में हमने सारे ऑपरेशन और अभियान को समझा दिया है। जो ऑपरेशन और अभियान बहुत महत्वपूर्ण है, जिनकी परीक्षा में पूछे जाने की संभावना सबसे ज़्यादा है, उनका हमने डिटेल भी बताया है। और जो केवल जानकारी के लिए रखना जरूरी है या कहीं यहाँ से बहक के प्रश्न वहाँ से पूछा जाए, मतलब जिसको हमने गेस किया है उसके अलावा कहीं से प्रश्न पूछे जाए, तो ऐसे में कुछ युद्धाभ्यास के हमने शॉर्ट में उनके बारे में कुछ बता दिया है, जिन जिनके लिए जो है जो परीक्षा में पूछे जाएंगे और आप गलत नहीं करेंगे। ठीक है, तो यह वीडियो बहुत बड़ी नहीं होगी, बहुत छोटी वीडियो है, इसलिए पूरी वीडियो देखने का प्रयास करें। ठीक है, तो ज़्यादा समय न खर्च करते हुए सीधे आते हैं मुद्दे पे और शुरुआत करते हैं आज के ऑपरेशन और अभियान टॉपिक की। ठीक है ना, तो मिशन यूपी पीसीएस 2024 और बिहार पीसीएस, यहाँ पे bpsc भी लिख देते हैं, bpsc bpsc की सत्तरवीं परीक्षा के लिए भी यह उतना ही इम्पोर्टेंट है। ठीक है ना, तो चलिए शुरू करते हैं ऑपरेशन और अभियान। देखिए, पहला सैन्य अभ्यास है काजिंद। काजिंद के बारे में जान लेते हैं। देखिए काजिंद K Z I N D, ठीक है, तो इसको हमने शॉर्ट में बना दिया है। के जेड से कजाकिस्तान हो गया और I N D से इंडिया हो गया। तो काजिंद जो सैन्य अभ्यास होता है यह दो देशों के मध्य होता है, एक कजाकिस्तान और दूसरा इंडिया। ठीक है ना, तो इन दोनों देशों ने मिलकर यह सैन्य अभ्यास शुरू किया है और यह इसका आठवां संस्करण है। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं आपको ये बता देता हूँ, जो ऑपरेशन और अभियान से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, कभी-कभी केवल उसमें यह दे देता है कि यह सैन्य अभ्यास किन दो देशों के बीच में आ, किया जाता है, और कभी-कभी ऐसा पूछ लेता है कौन सा सैन्य अभ्यास नौसेना का है, कौन सा वायुसेना का है, कौन सा थल सेना का है। तो जब आप इस टॉपिक को पढ़ने चलें तो इस बात का जरूर ध्यान रखें कि पहले सबसे पहली चीज़ यह खोजें कि किन दो देशों के बीच, तीन देशों के बीच, कितने देशों के बीच यह सैन्य अभ्यास हो रहा है, इसको ध्यान में रखें। साथ ही यह वायुसेना का है, नौसेना का है या थल सेना का है, ठीक है ना। तो इसको ध्यान में रखते हुए इसको पढ़ेंगे तो ये वीडियो बहुत अच्छी लगेगी और जो आप यहाँ से आज पढ़ लेंगे तो दोबारा इसको दोहराने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी। ठीक है, अब सीधे वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, सैन्य अभ्यास है काजिंद, काजिंद 2024। अब देखिए इसमें दो देश शामिल हैं, एक कजाकिस्तान है और दूसरा है इंडिया। ठीक है ना, तो कजाकिस्तान और इंडिया के बीच काजिंद सैन्य अभ्यास होता है, यह इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा।
इस बार आठवां संस्करण था वर्ष 2024 में, और यह कहाँ हुआ? देखिए स्थान, स्थान है औली उत्तराखंड में, ठीक है ना, औली उत्तराखंड में यह किया गया, अब सैन्य अभ्यास हुआ। और इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है पर्वतीय और अर्ध शहरी परिदृश्य में आतंकवाद विरोधी अभियानों पर केंद्रित है, ठीक है ना। और यह थल सेना का युद्धाभ्यास है, ठीक है ना, किसका है? यह जो है थल सेना का युद्धाभ्यास है, यह भी ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। तो देखिए कजा-, कजाकिस्तान और इंडिया के बीच काजिंद हुआ, आठवां संस्करण औली उत्तराखंड में संपन्न हुआ। पर्वतीय और अर्ध शहरी परिदृश्य में आतंकवाद विरोधी अभियानों पर केंद्रित है, यह उद्देश्य ध्यान रखिएगा, आतंकवाद विरोधी अभियानों पर केंद्रित है, ठीक है ना, शहरी और पर्वतीय क्षेत्रों में, ठीक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अगला युद्धाभ्यास है मालाबार 2024। देखिए मालाबार, इसका आयोजन कहाँ हुआ? विशाखापत्तनम भारत में हुआ। शामिल देश कौन है? यह है ऑस्ट्रेलिया, जापान व अमेरिका, बस इतना बहुत है। मालाबार 2024 आयोजन विशाखापत्तनम में हुआ, शामिल देश है ऑस्ट्रेलिया, जापान और अमेरिका, ठीक है। यह नौसैनिक अभ्यास है, ध्यान रखिएगा, कौन सा अभ्यास है? यह नौसैनिक अभ्यास है, यह भी ध्यान रखेंगे। तो आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं स्वावलंबन शक्ति अभ्यास 2024। कौन सा? स्वावलंबन शक्ति अभ्यास 2024। देखिए यह भारतीय सेना की सुदर्शन कोर ने यह अभ्यास किया है और कहाँ किया है? Babina field firing range Jhansi में, ठीक है। अब इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है नई उन्नत प्रौद्योगिकियों का उपयोग करके सेना की युद्ध क्षमता में सुधार करना। तो स्वावलंबन शक्ति अभ्यास जो है यह भारतीय सेना के सुदर्शन कोर द्वारा किया गया झांसी बबीना में, Babina field firing range Jhansi में, और नई उन्नत प्रौद्योगिकी से सेना की युद्ध क्षमता में सुधार करना इसका उद्देश्य था। नेक्स्ट देखते हैं नाविक सागर परिक्रमा सेकंड। नाविक सागर परिक्रमा सेकंड, इसकी शुरुआत कहाँ से होती है? तो इसकी शुरुआत होती है गोवा से। इसमें दो महिला अधिकारी शामिल हैं जो पूरे विश्व की परिक्रमा करने निकली हैं। इसमें एक है लेफ्टिनेंट कमांडर रूपा ए और दूसरी है लेफ्टिनेंट कमांडर दिलना के, ठीक है, ये के इनके नाम के साथ जुड़ा है। तो लेफ्टिनेंट कमांडर रूपा ए और लेफ्टिनेंट कमांडर दिलना के, ये दो महिला अधिकारी हैं जो नाविक सागर परिक्रमा में निकली हैं और इसकी शुरुआत गोवा से हुई है। अब देखिए इनकी जो नौका है वो कौन सी है? I N S V Tarini से इन्होंने विश्व भ्रमण का इरादा किया है और विश्व भ्रमण पे ये निकली हैं I N S V Tarini पे, ठीक है। इनकी यात्रा की कुल दूरी कितनी है? यात्रा की कुल दूरी है इक्कीस हजार छः सौ समुद्री मील। इक्कीस हजार छः सौ समुद्री मील की यात्रा ये करेंगी और इस दौरान ये चार महाद्वीपों, तीन महासागरों और तीन अंतरीपों से गुजरेंगी। कुल समय कितना लगेगा इनका? कुल समय लगेगा 240 दिन। अब देखिए इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, आपको फोकस किस पे करना है? नाविक सागर परिक्रमा टू, इसकी शुरुआत हुई गोवा से। इसमें शामिल कौन-कौन है? दो महिला अधिकारी हैं, एक लेफ्टिनेंट कमांडर रूपा ए और दूसरा लेफ्टिनेंट कमांडर दिलना के। बस इतना याद रखिए, बहुत है, ठीक है, यही पूछा जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, अगला अभ्यास है मित्र शक्ति अभ्यास 2024। यह किसके बीच हुआ? तो मित्र शक्ति अभ्यास 2024 हुआ भारत व श्रीलंका के बीच में, और इसका आयोजन स्थल कहाँ है? मदुर ओया श्रीलंका में। यानी मित्र शक्ति अभ्यास 2024 इसका आयोजन होता है भारत व श्रीलंका के बीच, और इस बार 2024 में इसका आयोजन हुआ है मदुर ओया श्रीलंका में। ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखते हैं युद्ध अभ्यास 2024। युद्ध अभ्यास 2024 किसके बीच हुआ? भारत व अमेरिका के बीच में। यह बीसवां संस्करण है और यह हुआ संपन्न कहाँ हुआ? तो Mahajan field firing range Bikaner Rajasthan में हुआ। तो भारत व अमेरिका के बीच युद्ध अभ्यास 2024 हुआ Mahajan field field firing range Bikaner Rajasthan में। और यह इंपॉर्टेंट है कि युद्ध अभ्यास 2024 कहाँ हुआ और किन के बीच हुआ। ठीक है, अब देखिए आप यहाँ देख रहे होंगे, यहाँ हमने लिखा है बीसवां संस्करण। बहुत से युद्धाभ्यास में हमने ऐसा नहीं लिखा। देखिए, लोक सेवा आयोग जब प्रश्न पूछता है तो जब संस्करण एक से अधिक हो जाता है तो पूछे जाने की संभावना बहुत कम होती है कि वह आपसे यह जानना चाहे कि कौन सा संस्करण है। जब वह प्रश्न करता है तो वह आपको स्वयं ही बताएगा कि बीसवें संस्करण, युद्धाभ्यास के बीसवें संस्करण का आयोजन किन दो देशों के बीच में हुआ, तो वह खुद बताएगा वह किस संस्करण के बारे में पूछ रहा है। आपसे ऐसा नहीं पूछता है, कभी कभार पूछ ले तो मैं एक्सेप्शन में कुछ नहीं कह सकता, लेकिन यह पूरी संभावना रहती है कि आयोग ही पूछेगा कि वह कौन सा संस्करण है, उसका आयोजन किन दो देशों के बीच में हुआ। वह आपसे नहीं पूछेगा क्योंकि इतना याद करना बहुत कठिन है। ठीक है, तो इसलिए हमने कहीं-कहीं संस्करण लिख दिया है और कहीं-कहीं नहीं लिखा है। जहां नहीं लिखा है आप उसको संस्करण को लेके बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नया है अभ्यास आइकिया। आइकिया अभ्यास है, इसका आयोजन कहाँ किया गया? इसका आयोजन किया गया चेन्नई में। और देखिए, यह अपनी तरह का एक नए प्रकार का अभ्यास है। यह राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण और भारतीय सेना की दक्षिणी कमान के बीच में अभ्यास किया गया। ठीक है, कि आपदा के समय लोगों की सुरक्षा, जान माल की रक्षा कैसे करनी है, इसके लिए किया गया अभ्यास आइकिया। अब देखिए, इससे संबंधित जो प्रश्न बनेगा वो कैसे बनेगा? सम-, यह बनेगा कि राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने आपदा से जान माल की सुरक्षा के लिए कौन सा अभ्यास किया है, तो यह अभ्यास है आइकिया। यह आइकिया अभ्यास का संबंध है, ऐसे प्रश्न पूछा जाएगा तो इसका संबंध है आपदा से निपटने में सेना को तैयार करना या आपदा प्रबंधन प्राधिकरण को तैयार करना। ठीक है, और इसका आयोजन कहाँ किया गया है? तो चेन्नई में। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसका आयोजन आइकिया का आयोजन किया गया है चेन्नई में, इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं ईस्टर्न ब्रिज, ईस्टर्न ब्रिज सेवन। ठीक है, तो ईस्टर्न ब्रिज सेवन कहाँ हुआ यह बताना है आपको। तो ईस्टर्न ब्रिज का जो अभ्यास होता है वो किसके बीच होता है, सबसे पहले यह जानेंगे। तो यह भारतीय वायुसेना, देखिए ये वायुसैनिक अभ्यास है, तो भारतीय वायुसेना और रॉयल ओमान एयरफोर्स के बीच में होता है। ठीक है, तो eastern bridge seven, eastern bridge जो अभ्यास होता है वो भारतीय वायुसेना और रॉयल ओमान एयरफोर्स के बीच में होता है। इस आयोजन स्थल था इस बार Masirah airbase Oman, Masirah airbase Oman में इसका आयोजन किया गया। भारत की ओर से मिग 29, जगुआर और सी सेवेंटीन विमान ने हिस्सा लिया। कभी-कभी जो बहुत बहुत महत्वपूर्ण ऑपरेशन होते हैं उसमें यह पूछ लिया जाता है कि भारत की तरफ से किन-किन विमानों ने हिस्सा लिया। तो देखिए ईस्टर्न ब्रिज सेवन भारत की वायुसेना और रॉयल ओमान एयरफोर्स के बीच में आयोजित होता है। इसका आयोजन स्थल इस वर्ष मसीरा एयरबेस ओमान में हुआ। भारत की ओर से मिग 29, जगुआर और सी सेवेंटीन विमानों ने हिस्सा लिया। इतना पर्याप्त है। नेक्स्ट देखते हैं सैन्य अभ्यास अल नजा। अल नजा सैन्य अभ्यास के बारे में जानते हैं। देखिए अल नजा जो सैन्य अभ्यास है यह भारत व ओमान थल सेना के बीच में है। अभी हमने क्या बताया, जो ईस्टर्न ब्रिज है ये भारतीय वायुसेना और रॉयल ओमान एयरफोर्स के बीच में। अब देखिए अल नजा जो है भारत व ओमान की थल सेना के बीच में, ये दोनों अंतर याद रखिएगा। और साथ ही नसीम अल बहार यह भारत व ओमान की नौसेना के बीच में होता है। तो भारत और ओमान की वायुसेना के बीच ईस्टर्न ब्रिज होता है और भारत ओमान की थल सेना के बीच अल नजा सैन्य अभ्यास होता है और भारत ओमान की नौसेना के बीच नसीम अल बहार युद्धाभ्यास होता है। और इन सभी युद्धाभ्यास का आयोजन इस बार किया गया ओमान में। याद रखिएगा, एक लाइन में हमने सब बता दिया। ओमान से होने वाली जितनी भी अभी तक ये हैं युद्धाभ्यास हैं सबके बारे में एक लाइन में बता दिया। और इनका आयोजन स्थल वर्ष 2024 में ओमान रहा है, तो इसलिए आप ओमान मार के इस प्रश्न को सही कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं ऑपरेशन पिच, पिच ब्लैंक 2024। ऑपरेशन pitch black 2024 इसका आयोजन किया गया Australian air force base Darwin में। कहाँ किया गया? Australian air force base Darwin में किया गया। कुल 20 देशों ने हिस्सा लिया, 140 लड़ाकू विमान इसमें शामिल हुए, 4400 सैनिक इसमें शामिल हुए। भारत की तरफ से कौन रहा? सुखोई थर्टी एम के आई विमान रहा, ठीक है, और सी सत्रह ग्लोब मास्टर और I L seventy eight ने हिस्सा लिया, ठीक। और इसका जो आयोजन होता है वह प्रत्येक दो वर्ष में इसका आयोजन किया जाता है। अब देखिए इसको फिर से देखते हैं, ऑपरेशन पिच ब्लैक 2024 इसका आयोजन Australian air force base Darwin में किया गया। कुल 20 देशों में ने हिस्सा लिया, मतलब यह बहुत बड़ा युद्धाभ्यास था। 140 लड़ाकू विमान आए 20 देशों से, 4400 सैनिक भी इसमें शामिल हुए। भारत की तरफ से इसमें सुखोई 30 एम के आई लड़ाकू विमान, सी सत्रह ग्लोब मास्टर और I L seventy eight ने हिस्सा लिया। और ऑपरेशन पिच ब्लैक का आयोजन प्रत्येक दो वर्ष में किया जाता है, मतलब हर दूसरे वर्ष इस, इस ऑपरेशन का, इस अभ्यास का आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं सैन्य अभ्यास सिम्बेक्स 24 के बारे में जान लेते हैं। सैन्य अभ्यास सिम्बेक्स 2024 जो है यह भारत व सिंगापुर के बीच होता है। सिम्बेक्स किसके बीच में होता है? भारत व सिंगापुर के बीच में। और वर्ष 2024 में इसका जो आयोजन हुआ वह विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश में हुआ। बस इतना ही जानने की जरूरत है, इससे ज़्यादा कोई आवश्यकता नहीं है। ठीक, परीक्षा में ऐसे ही पूछा जाएगा कि सिम्बेक्स किनके बीच में होता है और इस वर्ष 2024 का सिम्बेक्स सैन्य अभ्यास कहाँ पे संपन्न हुआ, तो विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश में। बस इतने से आपका काम हो जाएगा, बहुत ज़्यादा लोड लेने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं अभ्यास नोमैडिक एलिफेंट 24। नोमैडिक एलिफेंट 24 या नोमैडिक अभ्यास किसके बीच में होता है? तो यह भारत व मंगेल-, मंगोलिया के बीच में होता है। नोमैडिक एलिफेंट अभ्यास किसके बीच? भारत व मंगोलिया के बीच होता है। और वर्ष 2024 में इसका आयोजन हुआ उमरोई मेघालय में। मेघालय के उमरोई में वर्ष 2024 का नोमैडिक एलिफेंट अभ्यास का आयोजन हुआ। यह भारत व मंगोलिया के बीच आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं बहुपक्षीय अभ्यास। क्या है बहुपक्षीय अभ्यास? मतलब इसमें कई देश शामिल हैं। इसका नाम है काकाडू। बहुपक्षीय अभ्यास है ये और इसका नाम है काकाडू। ये कहाँ हुआ? यह रॉयल ऑस्ट्रेलिया नेवी का सबसे बड़ा बहुपक्षीय नौसैनिक अभ्यास है। ध्यान रखिएगा काकाडू क्या है? ये एक नौसैनिक अभ्यास है, यह भी ध्यान रखिएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो बहुपक्षीय अभ्यास काकाडू क्या है? एक नौसैनिक अभ्यास है और यह रॉयल ऑस्ट्रेलिया नेवी का सबसे बड़ा नौसैनिक अभ्यास है। इसका आयोजन कहाँ किया गया? डार्विन ऑस्ट्रेलिया में इसका आयोजन किया गया। 30 से अधिक देशों ने इसमें हिस्सा लिया और 3000 से अधिक सैनिकों ने इसमें भाग लिया। मतलब 30 से अधिक देश और 3000 से अधिक सैनिक ऑपरेशन बहु-, बहुपक्षीय अभ्यास काकाडू में शामिल हुए। भारतीय नौसेना का विमान पी एट, ध्यान रखिएगा भारतीय नौसेना का जो विमान है वो पी एट आई पोसिडान शामिल हुआ। पी एट आई पोसिडान जो भारतीय नौसेना का विमान है यह बहुपक्षीय अभ्यास काकाडू में शामिल हुआ। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं अभ्यास रिमपैक। आप इसके बारे में लगातार सुनते आए होंगे। अभ्यास रिमपैक, रिमपैक का मतलब है rim of the Pacific, rim of the Pacific. अब देखिए यह एक द्विवार्षिक सैन्य अभ्यास है। क्या है? द्विवार्षिक सैन्य अभ्यास, मतलब दो वर्ष में एक बार होता है। और देखिए विश्व का सबसे बड़ा समुद्री सैन्य अभ्यास है, यह भी इंपॉर्टेंट है। विश्व का सबसे बड़ा समुद्री अभ्यास अगर आपसे पूछा जाए समुद्री सैन्य अभ्यास, तो वह कौन सा है? तो वह है RIMPAC, rim of the Pacific. इसमें कुल उनतीस देश हिस्सा लिए, पच्चीस हजार से अधिक सैनिकों ने इसमें भागीदारी की। मतलब उनतीस देशों ने हिस्सा लिया और उनतीस देशों से आए पच्चीस हजार से अधिक सैनिकों ने इसमें भागीदारी की। खास बात यह है कि भारत भी इसमें भागीदार है, भारत भी रिमपैक में भागीदार है। और इसका आयोजन इस बार किया गया है हवाई यूएसए में, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के हवाई में इसका आयोजन किया गया है रिमपैक का, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देखिए अगला अभ्यास है एक्स खान क्वेस्ट 2024। क्या है? एक्स खान क्वेस्ट 2024, इसे के क्यू ट्वेंटी फोर भी के नाम से भी जाना जाता है और यह संपन्न हुआ जुलाई 2024 में, ठीक है। अब देखिए एक्स खान क्वेस्ट, इसकी खास बात यह है कि यह बहुराष्ट्रीय शांति स्थापना का अभ्यास कहा जाता है। इसे बहुराष्ट्रीय शांति स्थापना के लिए अभ्यास इसको कहा जाता है। अब देखिए इससे प्रश्न कैसे पूछा जाएगा कि बहुराष्ट्रीय शांति अभ्यास स्थापना के लिए किए जाने वाले अभ्यास का क्या नाम है, तो वह चार नाम दे देगा, उसमें एक यक्स खान क्वेस्ट का भी नाम देगा। तो यह इंपॉर्टेंट है, यह और सैन्य अभ्यासों से इसे अलग बनाता है। तो यक्स खान क्वेस्ट जो 2024 सैन्य अभ्यास है, इसका मुख्य उद्देश्य बहुराष्ट्रीय शांति स्थापना के लिए अभ्यास किया जाता है। तो यह इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा अलग से, ठीक है। अब देखिए इसमें शामिल देश कौन से हैं? भारत, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, चीन, जापान, तुर्की, यूएसए, यूके सहित कुल 23 देशों ने इसमें भागीदारी की। किसने, कितने देशों ने? 23 देशों ने, जिसमें भारत, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, चीन, जापान, तुर्की, यूएसए, यूके सहित कुल 23 देश शामिल हैं। इसमें पर्यवेक्षक देश भी शामिल रहे। खास बात है, पर्यवेक्षक देशों को जरूर याद रखिएगा, क्योंकि एक आध बार उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने पर्यवेक्षक देशों के नाम पूछ लिए हैं। bpsc भी ऐसा करता नजर आया है, ठीक है। तो आप इनके बारे में जानिएगा। सऊदी अरब, यूएई, कुवैत, मिस्र व पाकिस्तान एक्स खान क्वेस्ट 2024 के पर्यवेक्षक देश रहे, यह भी शामिल रहे। तो यह इंपॉर्टेंट है एक्स खान क्वेस्ट। अब इसका आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका आयोजन किया गया उलन बटोर मंगोलिया में, ठीक है। तो इसका आयोजन कहाँ किया गया? इसका आयोजन किया गया उलन बटोर मंगोलिया में एक्स खान क्वेस्ट। नेक्स्ट देखते हैं रेड फ्लैग 24 क्या है? रेड फ्लैग 24 यह युद्धाभ्यास के बारे में जान लेते हैं। यह वायुसेना का अभ्यास है, यह बहुपक्षीय है, मतलब एक से अधिक देश इसमें शामिल हैं और इसमें जो आयोजन है इसका अलास्का अमेरिका में किया गया। तो रेड फ्लैग 24 का जो आयोजन है वायुसेना अभ्यास है, बहुपक्षीय है, इसका आयोजन अलास्का अमेरिका में किया गया। भारत की तरफ से राफेल विमानों ने इसमें हिस्सा लिया, यह बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत की तरफ से राफेल विमानों ने इसमें हिस्सा लिया। अमेरिका, भारत के अलावा इजराइल, यूएई, कनाडा, यूके आदि देशों ने इसमें हिस्सा लिया। अब देखिए इजराइल इस समय चर्चा में है और भारत के राफेल विमानों ने इसमें हिस्सा लिया है। चूँकि यह अमेरिका में संपन्न हुआ है, भारत इसका भागीदार है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे याद रख लीजिए, रख लीजिएगा। रेड फ्लैग 24 मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न पूछे जाने की संभावना बहुत अधिक है, ठीक है। और यह अलास्का अमेरिका में आयोजित किया गया वायुसेना का अभ्यास है। भारत की तरफ से राफेल विमानों ने इसमें हिस्सा लिया, साथ ही साथ America, Israel, UAE, UAE, Canada, UK आदि देशों ने इसमें हिस्सा लिया। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं ऑपरेशन संकल्प।
ऑपरेशन संकल्प के बारे में जान लेते हैं। भारतीय नौसैनिक जहाज आईएनएस कोलकाता ने माल्टा के ध्वज वाले जहाज पर एमवी रुएन को सोमालियाई समुद्री लुटेरों से बचाया। अब देखिए ऑपरेशन संकल्प क्या है। ऑपरेशन संकल्प के तहत भारतीय नौसैनिक जहाज ने, इसका नाम है आईएनएस कोलकाता, भारतीय नौसैनिक जहाज का क्या नाम है? आईएनएस कोलकाता ने माल्टा ध्वज लगे एक जहाज को समुद्री लुटेरे लूटने जा रहे थे, उस जहाज का नाम था एमवी रुएन, इसको बचाया है और 36 सोमालियाई डाकुओं को, 36 सोमालियाई समुद्री लुटेरों को गिरफ्तार भी किया है। यह मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। 36 लुटेरों को गिरफ्तार किया और साथ ही माल्टा के ध्वज वाले जहाज को बचाया, उसका नाम है एमपी रुएन और इस ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन संकल्प, इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं ऑपरेशन इंद्रावती। देखिए ऑपरेशन संकल्प इंपॉर्टेंट है, यह भी इंपॉर्टेंट है और नेक्स्ट है ऑपरेशन इंद्रावती, इसे हम पहले से बता देते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ऑपरेशन इंद्रावती। ऑपरेशन इंद्रावती क्या है इसके बारे में जानते हैं। देखिए हैती में फंसे भारतीयों को निकालने के लिए भारत सरकार द्वारा ऑपरेशन इंद्रावती चलाया गया। हैती में विद्रोही गुट गुट और सेना के बीच जो है हिंसा भड़क गई थी, युद्ध शुरू हो, युद्ध के हालात बन गए थे। ऐसे में हैती में जो फंसे भारतीय थे, भारतीयों को वापस लाने के लिए भारत सरकार ने ऑपरेशन इंद्रावती चलाया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप इतना ही जानिए ऑपरेशन इंद्रावती क्या है। तो हैती में फंसे भारतीयों को निकालने के लिए भारत सरकार द्वारा ऑपरेशन इंद्रावती चलाया गया। नेक्स्ट देखते हैं मिलन 2024। मिलन 2024 क्या है? देखिए सबसे पहले इसके बारे में जानते हैं। मिलन 2024 नौसैनिक अभ्यास है और प्रत्येक दो वर्ष में होता है, यह भी इंपॉर्टेंट है। मिलन 2024 नौसैनिक अभ्यास है और प्रत्येक दो वर्ष में होता है। इस वर्ष इसका आयोजन हुआ विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश में। इसमें हिस्सा लेने वाले जो देश हैं, खासकर नौसैनिक अभ्यास है ये, तो जितने देशों ने इसमें हिस्सा लिया, भारत, इंडोनेशिया, सिंगापुर, श्रीलंका, थाईलैंड सहित कुल इक्यावन देशों की नौसेनाओं ने इसमें हिस्सा लिया है। चूँकि 51 देश हैं, कंट्री हैं इसमें, और यह नौसैनिक अभ्यास है भारत में संपन्न हुआ, विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश में संपन्न हुआ, इसलिए इंपॉर्टेंट है। देशों की संख्या फिर से देखिए, इक्यावन देशों ने इसमें हिस्सा लिया, इक्यावन देशों की नौसेनाओं ने इसमें हिस्सा लिया है। विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश में मिलन 2024 संपन्न हुआ है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए इसको मल्टीलेटरल नेवल एक्सरसाइज मिलन 2024 नाम से भी पुकारा जाता है। क्या है? मल्टीलेटरल नेवल एक्सरसाइज मिलन 2024, ठीक है। तो ये थे बहुत महत्वपूर्ण जो ऑपरेशन अभियान थे और जिनके परीक्षा में पूछे जाने की संभावना 100% है। इनमें से कोई भी एक से अधिक प्रश्न जरूर पूछे जा सकते हैं, कथन कारण के रूप में भी पूछे जा सकते हैं, एक से अधिक कथनों के रूप में भी पूछे जा सकते हैं। तो हमने पूरा डिटेल आपको बता दिया। अब चलिए कुछ ऐसे महत्वपूर्ण अभ्यास हैं कभी-कभी उनके बारे में पूछ लेता है कि यह अभ्यास किन देशों के बीच में होता है या फला देश के साथ, जैसे अमेरिका के साथ भारत कौन-कौन अभ्यास करता है, ऐसे भी प्रश्न लोक सेवा आयोग बनाता है, बिहार पीसीएस आयोग ऐसे भी प्रश्नों को बनाता है। तो हमने इसके लिए शॉर्ट में ये समझ लिया है, बना दिया है कि कौन युद्धाभ्यास किस किस के साथ होता है, तो वह इंपॉर्टेंट है। बस कुछ मिनट में हम उसको सभी को समेट लेते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। देखिए, सबसे पहले अन्य महत्वपूर्ण अभ्यास और उसमें कौन-कौन से देश सम्मिलित हैं इसके बारे में जानते हैं। तो पहला है समुद्री साझेदारी अभ्यास एम पी एक्स 2024। तो देखिए एम पी एक्स 2024 भारत व जर्मनी के बीच संपन्न हुआ और पहला अभ्यास है, यह भी इंपॉर्टेंट है। देखिए यह पहला अभ्यास है, पहला अभ्यास है एम पी एक्स 2024 और यह भारत व जर्मनी के बीच में हुआ है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यह भी याद रखेंगे आप, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। समुद्री साझेदारी अभ्यास एम पी एक्स 2024 किन दो देशों के बीच संपन्न हुआ है? तो भारत व जर्मनी के बीच संपन्न हुआ। अगला देखते हैं वरुण अभ्यास किस देश के साथ होता है? तो वरुण अभ्यास भारत व फ्रांस के बीच में होता है और यह एक नौसैनिक अभ्यास है। बस इतना ही जानना आपको, वरुण अभ्यास भारत व फ्रांस के बीच में एक नौसैनिक अभ्यास है। अगला परमाणु युद्ध अभ्यास या वायरस युद्ध अभ्यास। वायरस के से बचने के लिए या परमाणुओं से, परमाणु युद्ध से बचने के लिए भारत के national one health mission N O H M ने राजस्थान के अजमेर में यह युद्धाभ्यास किया है। कौन? भारत का नेशनल वन हेल्थ मिशन, इसने राजस्थान के अजमेर में यह युद्धाभ्यास किया है। कौन सा? परमाणु युद्धाभ्यास, वायरस युद्धाभ्यास। इस युद्ध युद्धाभ्यास का मुख्य उद्देश्य यह है कि अगर महामारी आती है तो ऐसे समय में हमारी तैयारी कितनी है, तो महामारी के समय तैयारियों का जायजा लेने के लिए यह युद्धाभ्यास किया गया है, अपनी क्षमताओं का आकलन करने के लिए। ठीक है, तो इसे याद रखेंगे। अजमेर, राजस्थान के अजमेर में परमाणु युद्ध अभ्यास या वायरस युद्ध अभ्यास किया गया। ठीक है, तो यह इंपॉर्टेंट है। यह भी इसमें इंपॉर्टेंट है कि national one health mission N O H M के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं अभ्यास उदार शक्ति। अभ्यास उदार शक्ति भारत व मलेशिया के बीच संपन्न हुआ। ठीक है, अभ्यास उदार शक्ति भारत व मलेशिया के बीच होता है। नेक्स्ट देखते हैं संयुक्त सैन्य अभ्यास मैत्री। संयुक्त सैन्य अभ्यास मैत्री भारतीय सेना और रॉयल थाई सेना के बीच संपन्न होता है। संयुक्त सैन्य अभ्यास मैत्री किनके बीच होता है? भारतीय सेना और रॉयल थाई सेना के बीच। अगला देखते हैं, अगला है सैन्य अभ्यास शक्ति। सैन्य अभ्यास शक्ति भारत व फ्रांस के बीच आयोजित किया जाता है, सैन्य अभ्यास शक्ति। अगला देखते हैं युद्ध अभ्यास आईएमटी ट्राइलेट। युद्ध अभ्यास आईएमटी ट्राइलेट का जो आयोजन होता है यह भारत, मोजाम्बिक और तंजानिया, मतलब तीन देश इसमें शामिल हैं। युद्ध अभ्यास आईएमटी ट्राइलेट, इसमें यह जो है भारत, मोजाम्बिक और तंजानिया के बीच आयोजित किया जाता है। तीन देश इसमें शामिल हैं, इसलिए इसे ट्राइलेट या त्रिपक्षीय कहा जाता है। अगला देखते हैं दस्तलिक। दस्तलिक जो ऑपरेशन है या अभियान है यह भारत और उज्बेकिस्तान के बीच होता है।
दस्तलिक जो युद्धाभ्यास है यह भारत और उज्बेकिस्तान के बीच संपन्न किया जाता है। अगला देखते हैं लेमितिये। लेमितिये जो है वह भारत और सेशेल्स के बीच आयोजित होने वाला युद्धाभ्यास है। लेमितिये किसके बीच होता है? भारत और सेशेल्स के बीच, और यह इंपॉर्टेंट है, अपने नाम की वजह से यह इंपॉर्टेंट लग रहा है। लेमितिये भारत और सेशेल्स के बीच आयोजित होने वाला युद्धाभ्यास है। नेक्स्ट देखते हैं tiger Trump. Tiger Trump Bharat और अमेरिका के बीच आयोजित किया जाने वाला युद्धाभ्यास है टाइगर ट्रम्प। नेक्स्ट देखते हैं जिमेक्स। जिमेक्स भारत व जापान के बीच किया जाने वाला समुद्री अभ्यास है। जिमेक्स किसके बीच होता है? भारत व जापान के बीच। अगला देखते हैं सी डिफेंडर्स। सी डिफेंडर्स किन के बीच आयोजित होता है? भारत व अमेरिका के बीच। सी डिफेंडर्स भारत व अमेरिका के बीच आयोजित किया जाता है। एक युद्धाभ्यास है समुद्र लक्ष्मण। समुद्र लक्ष्मण किसके बीच आयोजित होता है? भारत व मलेशिया के बीच नौसैनिक अभ्यास है। तो इसे याद रखिएगा, भारत और मलेशिया के बीच समुद्र लक्ष्मण नौसैनिक अभ्यास आयोजित किया जाता है। अगला देखते हैं अभ्यास दोस्ती। अभ्यास दोस्ती किनके किनके बीच होता है? भारत, मालदीव व श्रीलंका। अभ्यास दोस्ती नामक युद्धाभ्यास भारत, मालदीव व श्रीलंका के बीच आयोजित किया जाता है। अगला देखते हैं सदा तंसिक अभ्यास। सदा तंसिक अभ्यास होता है भारत व सऊदी अरब के बीच, इंपॉर्टेंट है। भारत व सऊदी अरब के बीच एक युद्धाभ्यास होता है सदा तंसिक अभ्यास, यह भारत और सऊदी अरब के बीच आयोजित किया जाता है। अगला देखते हैं अभ्यास खंजर। अभ्यास खंजर किसके बीच आयोजित होता है? यह भारत व किर्गिस्तान के बीच। लोक सेवा आयोग में यहाँ से एक बार प्रश्न पूछा गया है, इसलिए इसे याद रखिएगा। यही पूछा गया है कि अभ्यास खंजर किन दो देशों के बीच आयोजित किया जाने वाला युद्धाभ्यास है? तो यह भारत व किर्गिस्तान के बीच आयोजित किया जाने वाला युद्धाभ्यास है अभ्यास खंजर। अगला देखते हैं सहयोग काइजिन। सहयोग काइजिन भारत व जापान के बीच आयोजित किया जाता है, इंपॉर्टेंट है। सहयोग काइजिन भारत व जापान के बीच आयोजित किया जाने वाला युद्धाभ्यास है। अगला देखते हैं desert cyclone. Desert cyclone Bharat व यूएई के बीच आयोजित किया जाने वाला युद्धाभ्यास है। कौन सा? डेजर्ट साइक्लोन भारत व यूएई के बीच आयोजित किया जाने वाला युद्धाभ्यास है। तो दोस्तों ये मैंने अपने पूरे एक्सपीरियंस से, जो हमारा यूपी पीसीएस का एक्सपीरियंस है, बिहार पीसीएस का है, जो हमारा एक्सपीरियंस है, उस हिसाब से इस नोट्स को मैंने बिल्कुल तैयार किया है। जिन प्रश्नों में यह पूछा जाता है कि यह युद्ध किन दो देशों के बीच होता है या दो से अधिक देशों के बीच में होता है, उसको हमने शॉर्ट में आपको बता दिया है। आप देखिएगा, इसमें से आपको एक दो प्रश्न सीधे सीधे मिल जाएंगे कि कौन सा युद्धाभ्यास किन देशों के बीच संपन्न होता है। साथ ही जहां आवश्यकता थी उस युद्धाभ्यास को हमने विस्तार से भी बता दिया है कि वह कहाँ संपन्न हुआ, किन दो देशों के बीच में होता है, उसका आयोजन कहाँ किया गया और कौन-कौन उसमें शामिल हुआ, ठीक है। और साथ ही वह किस प्रकार का है, नौसैनिक है, थल सैनिक है या वायु सैनिक युद्धाभ्यास है। तो सारा हमने अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से एकदम बेस्ट देने का प्रयास किया है और मुझे पूरी उम्मीद है कि यहाँ से अगर कोई भी प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछा जाएगा, चाहे वो यूपी पीसीएस की परीक्षा हो चाहे bpsc की परीक्षा हो, तो वह प्रश्न आपका बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। तो दोस्तों, यह वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो एक कमेंट जरूर करिए, क्योंकि आप देख रहे हैं कि इस प्र-, इस पूरे पीडीएफ को तैयार करने में कितनी मेहनत लगती है। तो एक कमेंट करिए, आपकी कोई राय हो तो उस, उसका भी स्वागत है, हम उसे भी मानने के लिए तैयार हैं। तो एक कमेंट करिए, वीडियो अच्छी लगी हो तो उसे लाइक करिए और हाँ, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर ज़रूर करिए ताकि उन्हें भी बहुत आसानी से ऑपरेशन और युद्धाभ्यास से संबंधित तथ्य पता चल जाए और वह भी अपनी परीक्षा में बेहतर कर पाए। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं और इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाली वीडियो आपकी पीसीएस परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत सहयोग भी प्रदान करेगी। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए तथ्यों के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और मेहनत से पढ़ते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।